सो now Brightcom group, अब देखिए एक ऐसी रिपोर्ट आई है मोटले फूल की, जिसे पढ़कर आप यहाँ पर बहुत चक्के हो जाएंगे कि इन्होंने ऐसा क्या कह दिया। आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे और पूछेंगे कि क्या ऐसा हो सकता है। यहाँ पर आप देखिए, आप पहली बात तो कल मैंने आपसे कहा था कैलकुलेट कर लीजिए, जितने सवालों के जवाब चाहिए था आपके सामने सब कुछ मिल चुका है। सबसे पहली बात, जब फॉरेंसिक ऑडिट का सो कॉज नोटिस आया था, मैंने आपसे कहा था कि म्यूचुअल फंड का रवैया देखना है कि इस महीने कैसा रहेगा, क्योंकि सो कॉज नोटिस के बाद क्या म्यूचुअल फंड वाले यहाँ पर रुकेंगे। म्यूचुअल फंड का रवैया देख लिया, उसके बाद एमएससीआई आया, एमएससीआई का देख लिया, उसके बाद जो जो सेबी ने मांगा था वो सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं, सभी के सभी ऑडिट रिजल्ट भी आ चुके हैं हमारे सामने साइट के ऊपर, हर चीज़ हम लोगों ने देख लिया है। एट ए से लेकर जेड तक सारी चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं, ऑलमोस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आ गया, सब कुछ सब कुछ एक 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 ना इनलाइन है, सब कुछ हो चुका है। अब यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपको शिफ्ट करना है अब अपने आप को क्यू फोर के ऊपर, क्यू फोर के ऊपर शिफ्ट हो जाइए, मेरा कहना यही है। और यहाँ पर अर्निंग बहुत धमाकेदार आई है। आप कह रहे थे क्यू फोर की अर्निंग अच्छी नहीं आएगी, क्यू फोर की अर्निंग बीट एस्टिमेट आएगी, उसके बहुत सारे रीजंस है। तो भैया हाल ही में ट्रेडेक्स के नंबर्स आए तीन चार दिन पहले, और ट्रेडेक्स का स्टॉक झूम उठा, दस परसेंट के आसपास की तेजी आई। मैग्नाइट के नंबर आए, प्री ओपन मार्केट में छब्बीस परसेंट दिखा रहा था, हालांकि वो चला सिर्फ दस परसेंट, उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग थोड़ी सी आ गई। ओके, यहाँ पर एडटेक की कंपनीज जो अमेरिकन में लिस्ट है, America में नैस्डैक के अंदर लिस्ट है, वो सारी की सारी कंपनियां जो हैं वो बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन कर रही हैं। बिल्कुल कोई शक की बात नहीं है, कंपनीज एक नंबर यहाँ पर प्रदर्शन कर रही हैं। आप ध्यान रखिएगा, कंपनी यानी ब्राइटकॉम ग्रुप ने भी ये कह रखा है कि हम नैस्डैक के अंदर लिस्ट करवाएंगे। लोग कहते हैं नैस्डैक के अंदर लिस्ट कैसे करवा सकते हैं, जिस तरीके से नैस्डैक में लिस्ट थी आपका टाटा मोटर, जिस तरीके से आपका आईसीआईसीआई बैंक लिस्ट है नैस्डैक के अंदर, और जिस तरीके से आपका एचडीएफसी बैंक लिस्ट है, वैसे ही यहाँ पर नैस्डैक के अंदर आपका ब्राइटकॉम ग्रुप भी लिस्ट हो जाएगा। क्या प्रॉब्लम की बात है। तो यहाँ पर वापस आते हैं ट्रेडेक्स के ऊपर। ट्रेडेक्स में क्या हो रहा है, ट्रेडेक्स में देखिए स्टॉक के ऊपर बहुत बड़ी रिपोर्ट आई है एडटेक के ऊपर। क्या रिपोर्ट आई है मोटली फूल की, उससे पहले तो हम ट्रेडेक्स की अर्निंग को देखेंगे। ऑलमोस्ट ब्राइटकॉम ग्रुप की अर्निंग और ट्रेडेक्स की अर्निंग बराबर पहुंचने वाली है यहाँ पर, लेकिन स्टॉक का प्राइस जो है ना वो रिएक्ट नहीं किया और स्टॉक यहाँ पर जो है ना एक सौ बीस डॉलर के आसपास का था, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ फिफ्टी परसेंट ही रिकवर हो पाया। मतलब अगर आप देखें निचले लेवल से, निचले लेवल से पचास परसेंट रिकवरी है, चालीस डॉलर के आसपास, थर्टी नाइन डॉलर के आसपास का लो लगा दिया था। इवन सारे के सारे एडटेक स्टॉक जो है ना बहुत बहुत बड़ा डाउनसाइड देखे हैं यूएस मार्केट के अंदर। और ट्रेडेक्स की अगर बात करें इसकी अर्निंग की, तो आप देखिए जरा क्या हुआ है, रेवेन्यू कितना आया three eighty two point eight million dollar का, जो कि आपका पिछले साल के क्वार्टर से इक्कीस परसेंट अप है, इक्कीस परसेंट का जंप देखने को मिला है। अनुमान बहुत कम था, आया बहुत ऊपर। यहाँ पर नेट इनकम जो है ना वो प्रॉफिट में आई कंपनी, पिछले साल के इसी क्वार्टर में लॉस में थी, 14.6 मिलियन डॉलर के लॉस में थी, जो कि अब यहाँ पर जो है ना प्रॉफिट में आ गई है।
9.33 मिलियन डॉलर का यहाँ पर प्रॉफिट करके दिखाया कंपनी ने, बहुत बड़ी बात है। और यहाँ पर बीट एस्टिमेट इसलिए भी आया कि यहाँ पर ईपीएस बढ़ गया, ऑब्वियसली बात है। प्रॉफिट मार्जिन 2.4% निकल के आया जो कि लॉस में था एक 2022 के क्वार्टर में यही। तो यहाँ पर कंपनी जो है ना वो हाई रेवेन्यू जो है वो ड्राइवन किया है, बहुत बढ़िया बात है। ट्रेडेक्स पर वापस लोग जो है उन्हें वो बुलिश हो गए हैं। यहाँ पर ईपीएस की बात करें तो minus zero point zero three dollar का माइनस नेगेटिव यहाँ पर जो है ईपीएस था, प्लस में आ गया point zero one nine dollar का यहाँ पर ईपीएस यहाँ पर निकल के आया है ट्रेडेक्स का। सो ये रहे आपके सामने नंबर्स जो कि आपसे कह रहे हैं कि बीट एस्टिमेट्स, और आप Q4 आप ब्राइटकॉम ग्रुप का आप अंदाजा लगाइए, क्योंकि ये कोई ऐसी कंपनी नहीं है ब्राइटकॉम सॉरी America में एडटेक की जो कि अच्छा परफॉर्म ना कर रही हो। सभी के सभी बीट एस्टिमेट लेके आ रहे हैं, आपका मैग्नाइट, आपका ट्रेडेक्स, सभी के सभी आ रहे हैं और आपका कंपनी भी उधर ही वर्क करती है। तो कैसे हम ये मान लें कि यहाँ पर जो है ना वो उसके हल्के नंबर्स आए Q4 में, पॉसिबल नहीं लगता है। अब ये रही वो रिपोर्ट, रिपोर्ट तो बहुत बड़ी है, 15 अप्रैल 2023 को आई थी ये रिपोर्ट, हमने तो देखे नहीं क्योंकि हम तो बहुत लंबे समय से कुछ भी नहीं देख रहे हैं। This growth stock could ten time in ten years. Tradex की बात कर रहे हैं जो कि आपका यहाँ पर जो है ना एडटेक की कंपनी है ट्रेडेक्स। अर्निंग हमारी ब्राइटकॉम ग्रुप की और ट्रेडेक्स की ऑलमोस्ट सेम होने वाली है लगभग। अब यहाँ पर देखिए इसको टेन टाइम बोला यार, दस साल में दस गुना हो जाएगा। ट्रेडेक्स का market cap इकतीस बिलियन डॉलर है, इकतीस बिलियन डॉलर इंडियन करेंसी में अगर आप देखेंगे मोटा मोटा ढाई lakh करोड़ के आसपास, दो lakh पचास हजार करोड़ के आसपास का market cap है ट्रेडेक्स का यूएस मार्केट में। वहां से आप 10 साल में 10 गुने की बात कर रहे हैं, यानी कि 25 lakh करोड़ की कंपनी बन जाएगी ट्रेडेक्स। आप बताइए, आप 25 lakh करोड़ आप सुनकर चौंक गए होंगे, मायने रखता है। हमारी रिलायंस भी 25 lakh करोड़ की कंपनी नहीं है, आप समझ रहे हैं ना। पूरा का पूरा टाटा ग्रुप जो है ना जब फुल रन में था तो आप देखेंगे टीसीएस और सबकी वैल्यूएशन मिलाकर तब जाकर 20-21 lakh 22 lakh करोड़ के आसपास का market cap रखती थी। पूरा टाटा ग्रुप का market cap जोड़ दें तो 22 lakh करोड़ की वैल्यूएशन रखता था टाटा ग्रुप। आप 25 lakh करोड़ की अकेली वैल्यूएशन ट्रेडेक्स की दी जा रही है। तो ये आग जो है ना वो ट्रेडेक्स की उड़ेगी तो जगह जगह स्टॉक्स में आग तो लगेगी भैया। उसमें यहाँ पर जो है ना अगर ये उससे पहले अमेरिकन मार्केट में लिस्ट करवा दें तो बहुत बड़ी बात होगी। जल्द से जल्द इसकी यहाँ पर जो है ना लिस्टिंग हो जाए तो यहाँ पर भी कहीं ना कहीं फेवर जो है वो आता हुआ देखेगा, तभी कुछ एक बड़ी बात बन पाएगी यहाँ पर ब्राइटकॉम ग्रुप के लिए। हम तो बात कर रहे हैं, हमारा market cap तो दो हज़ार आठ सौ छियानवे करोड़ रुपए का है, जो कभी छब्बीस हज़ार करोड़ रुपए का पहुंचा था। अब यहाँ पर देखिए, मैंने आपसे बहुत पहले कहा था कि ज़्यादा से ज़्यादा पचास हज़ार करोड़ का ही अचीव कर पाएगी ये कंपनी फ़िलहाल के वक्त में, आप कह रहे थे ढाई lakh करोड़, मैं कह रहा था पचास हज़ार करोड़ के आसपास ही अचीव करवाएगी, क्योंकि मार्केट और मार्केट में अंतर है। वो यूएस मार्केट है, तभी वो यहाँ पर पच्चीस lakh करोड़ का यहाँ पर जो है ना market cap की बात कर रहे हैं। हमारा जो है वो इंडियन मार्केट है, हम सिर्फ और सिर्फ पचास हज़ार साठ हज़ार करोड़ की ही बात कर सकते हैं, समझ रहे हैं ना। तो ये बात भी आ जाती, तो आप समझिए गहराइयों को समझने की कोशिश करिए यहाँ पर। हालांकि अगर यहाँ पर जो है ना ये आपका अचीव करते ही है तो आपका एक मोटा मोटा अगर हम ट्रेडेक्स की भी बात करें, ट्रेडेक्स की कंपैरिजन अगर ब्राइटकॉम ग्रुप को रखते हैं, ब्राइटकॉम ग्रुप का भी टारगेट यहाँ पर जो है ना रखते हैं। ब्राइटकॉम ग्रुप मान लीजिए आपकी ढाई lakh करोड़ की कंपनी बन गई, यहाँ से दो lakh अस्सी हज़ार करोड़ की कंपनी बन गई, क्या होगा आपका हंड्रेड टाइम, आपका हंड्रेड टाइम यहाँ पर जो है स्टॉक का प्राइस हो जाए, यानी चौदह सौ रुपये का यहाँ पर जो है ना शेयर बिक जाएगा। जब ये चौदह सौ रुपये का यहाँ पर हो जाएगा ब्राइटकॉम ग्रुप पर शेयर, तब जाकर आपका market cap दो lakh अस्सी हज़ार करोड़ रुपए का होगा। यानी कि ट्रेडेक्स का जिस वैल्यूएशन पर इस वक्त बैठा है उस वैल्यूएशन पर ब्राइटकॉम ग्रुप आ पाएगा। लेकिन क्या ऐसा हो पाएगा ये तो फ्यूचर ही बताएगा। फिलहाल हमारी जो अर्निंग है उसके ऊपर कंफर्मेशन आना है, वो कंफर्मेशन फॉरेंसिक ऑडिट से ही होना है। अगर फॉरेंसिक ऑडिट यहाँ पर जो है ना सही निकला तो इसका मतलब हमारी अर्निंग बिल्कुल सेफ है, कंपनी जो है वो धाकड़ काम कर रही है। पॉसिबल है इसके चलते जिस तरीके के यहाँ पर जो है ना रिटर्न बना के दे रही है, ये आगे स्टॉक बहुत अच्छा खासा रिटर्न बनाए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ सौ गुना, सौ गुना हमारे लिए बहुत ज़्यादा हो गया, क्योंकि विप्रो का जो आप नेट सेल देखें तो ऑलमोस्ट सत्तर हज़ार करोड़ के ऊपर है, पर उसका market cap कहाँ है आज? बीस सॉरी दो lakh करोड़ के आसपास, दो ढाई lakh करोड़ के आसपास का market cap है। तो आप बताइए अब हम अपनी अर्निंग की कैसे कर सकते हैं? आप ये सोचिए कि हम अपनी बात कैसे कर सकते हैं वो ढाई lakh करोड़ की। तो ये यहाँ पर ना बहुत बड़ी बात आ जाती है, ये सोचने वाली बात है। तो हम तो उसके बारे में नहीं सोच सकते, लेकिन एटलीस्ट हम जो है वो fifty to sixty thousand crore के market cap के बारे में सोच सकते हैं। बस इतना ही हमारे लिए ठीक है। इस हिसाब से अगर देखें तो हमारा प्राइस जो है वो टेन टू ट्वेंटी टाइम यहाँ पर जो है हो जाएगा, और ट्वेंटी टाइम नियर टाइम में हो सकता है, पॉसिबल है। बस सारी निगाहें जो है फॉरेंसिक ऑडिट पर टिकी है, और आप फॉरेंसिक ऑडिट से पहले आप क्यू फोर पर फोकस करिए। फॉरेंसिक ऑडिट आएगा, जो फॉरेंसिक ऑडिट आएगा ना वो पूरे मार्केट की आंखें जो है वो खोल कर रखते हैं, तो आप उसकी चिंता ना करें, आप सिर्फ और सिर्फ क्यू फोर पर फोकस करें। अभी डेट नहीं आई है पर डेट जल्दी आने वाली है। क्यू फोर के नंबर्स अगर अच्छे आ गए तो मार्केट में तहलका ले आएगी ब्राइटकॉम ग्रुप। अट्ठाईस सौ करोड़ की अर्निंग थी क्यू थ्री में, अगर ये तीन हज़ार करोड़ या तीन हज़ार दो सौ करोड़ की भी लेके आएंगे तो बीट एस्टिमेट इकहत्तर सौ करोड़ का market cap यहाँ पर जो है ना तोड़ ही देंगे ये। इसके बाद भी अगर आप देखें तो वन बिलियन डॉलर की जो नेट सेल है वो ये अचीव कर लेंगे। तो एक बिलियन डॉलर कमाने वाली कंपनी आपके मार्केट में ब्राइटकॉम ग्रुप बन जाएगी और वो फॉरेंसिक ऑडिट की मोहर और लग जाए कि हाँ भैया सब कुछ सेफ है, तब तो फिर मार्केट यहाँ पर रुकेगा नहीं इसको बाई करने से। सो उम्मीद आप इस बात को समझे होंगे। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए, और अगर आपको इस वीडियो को प्रॉब्लम है, कुछ पूछें, कुछ बताना, कुछ कहना है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिए। और अब दीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।